तो आज है 29 मार्च और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे। उससे पहले 28 मार्च के करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए, उसके बाद आज का करंट अफेयर स्टार्ट करेंगे। पहला question, most stable mind in world का खिताब जीतने वाली राजयोगिनी दादी जानकी का हाल ही में 104 वर्ष की आयु में निधन हो गया। उनका संबंध किस क्षेत्र से था? अध्यात्म से था और ये ब्रह्मा कुमारी संस्थान की प्रमुख थी। आरबीआई ने रेपो रेट पांच दशमलव एक एक पांच प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया है? चार दशमलव चार शून्य प्रतिशत। तो जीरो दशमलव सात पांच प्रतिशत की कटौती की गई है रेपो रेट में। पद्म विभूषण से सम्मानित किस प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार का हाल ही में चौरानवे साल की उम्र में निधन हो गया? सतीश गुजराल। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थिति में सुधार के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित करने की मंजूरी दे दी है? 1340 करोड़ रुपए। जी ट्वेंटी वर्चुअल सम्मेलन में जी ट्वेंटी देशों ने कोरोना की वजह से आई चुनौतियों से लड़ने के लिए कितना पैसा निवेश करने का फैसला किया है? फाइव ट्रिलियन डॉलर यानी पांच लाख करोड़ डॉलर। किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने सबसे गरीब देशों में कोरोना वायरस महामारी से लड़ने के लिए दो बिलियन डॉलर की वैश्विक मानवीय प्रतिक्रिया योजना शुरू की है? संयुक्त राष्ट्र ने। किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के लिए कोविड नाइन्टीन पुनर्वास और राहत कोष की स्थापना की है? भारतीय उद्योग परिसंघ ने। हाल ही में किस देश की स्पेस फोर्स ने अत्यधिक उन्नत हाई फ्रिक्वेंसी उपग्रह यानी A E H F six launch किया है? अमेरिका ने। विश्व रंगमंच दिवस यानी वर्ल्ड थिएटर डे कब मनाया जाता है? 27 मार्च को। क्रिसिल ने भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए 2020-21 के लिए अपने विकास के अनुमान को 5.2 प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया है? तो क्रिसिल ने 5.2 प्रतिशत से घटाकर कर दिया है साढ़े तीन प्रतिशत। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई के लिए स्वेच्छा से अंशदान करने के लिए भारत सरकार ने किस नाम से एक राहत फंड लॉन्च किया है? तो भारत सरकार ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एक राहत फंड लॉन्च किया है, उसका नाम है पीएम केयर्स। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इसमें कोई भी व्यक्ति जो है फंड दे सकता है यानी डोनेट कर सकता है। इसका नाम है पीएम केयर्स। पीएम केयर्स का फुल फॉर्म होगा प्रधानमंत्री यानी prime minister's citizen assistance and relief in emergency situations fund. Covid 19 से लड़ने के लिए किस बॉलीवुड अभिनेता ने पीएम केयर्स फंड में 25 करोड़ रुपए दान स्वरूप देने की घोषणा की है? तो जैसे ही पीएम केयर्स फंड लॉन्च किया गया है, इसमें तुरंत बॉलीवुड के अभिनेता अक्षय कुमार ने 25 करोड़ रुपया दान करने की घोषणा कर दी।
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन डी। इसके पहले रतन टाटा भी 500 करोड़ रुपए दान देने की घोषणा कर चुके हैं। इस फंड में नहीं, वो पहले ही घोषणा कर चुके थे। हाल ही में अब्दुल लतीफ का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया। उनका संबंध किस खेल से था? तो अब्दुल लतीफ का संबंध था फुटबॉल से। भारत के पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे। ठीक है, 1970 में एशियन गेम्स का आयोजन किया गया था, उसमें भारतीय टीम ने कांस्य पदक जीता था। उस समय ये भारतीय टीम के हिस्सा थे। 1968 में एशिया कप क्वालिफायर और उन्नीस सौ उनहत्तर में मर्देका कप में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। ठीक है, तो ये अब्दुल लतीफ भारत के पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे। नेक्स्ट, कृष्ण मोहन प्रसाद और सतीश कुमार गुप्ता को किस निकाय के बोर्ड के सदस्यों के रूप में नियुक्त किया गया है? तो कृष्ण मोहन प्रसाद और सतीश कुमार गुप्ता को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के बोर्ड का सदस्य नियुक्त किया गया है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ये दोनों अधिकारी उन्नीस सौ चौरासी बैच के भारतीय राजस्व अधिकारी हैं। यहाँ पे आपको बता दें कि कृष्ण मोहन प्रसाद वर्तमान में दिल्ली के प्रधान मुख्य आयकर आयुक्त हैं और ये दिल्ली के प्रथम प्रधान मुख्य आयकर आयुक्त भी हैं। वहीं सतीश कुमार गुप्ता ये महाराष्ट्र इनकम टैक्स के प्रधान मुख्य आयुक्त हैं। ठीक है, सीबीडीटी जो है ये वित्त मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, इसका गठन हुआ था 1944 में। चेयरमैन है प्रमोद चंद्र मोदी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने तथा सुरक्षा बलों को इस महामारी से बचाने के लिए किसने ऑपरेशन नमस्ते शुरू किया है? तो भारतीय सेना ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए ऑपरेशन नमस्ते लॉन्च किया है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इस ऑपरेशन के तहत सेना ने अब तक आठ क्वारंटाइन शिविर स्थापित किए हैं ताकि सैनिक खुद को सुरक्षित रखने के लिए ऑपरेशन या फिर अभ्यास के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें। तो ऑपरेशन नमस्ते किसने लॉन्च किया है? भारतीय सेना ने, इंडियन आर्मी ने इसे लॉन्च किया है। इंडियन आर्मी के चीफ हैं मनोज मुकुंद नरवाने, उन्होंने इसे हाल ही में लॉन्च किया। ठीक है, भारतीय सेना का गठन हुआ था एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। Chief Manoj Mukund Naravane, vice chief हैं सत्येंद्र कुमार सैनी। मोट्टो यानी आदर्श वाक्य है सर्विस बिफोर सेल्फ।
स्व मूल्यांकन उपकरण यानी सेल्फ असेसमेंट टूल लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन बना है? वो है गोवा। ठीक है, स्व मूल्यांकन उपकरण लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है गोवा। ठीक है, कोरोना वायरस से लड़ने के लिए ये टूल लॉन्च किया गया है। ये टूल बिना डॉक्टर या अस्पताल गए कोविड नाइन्टीन के लक्षण को पहचानने में मदद करता है। चलिए इस स्टेट के बारे में फटाफट रिवीजन करिए। गोवा क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य है। इसकी सीमा दो राज्यों से लगती है, कर्नाटक और महाराष्ट्र। गठन हुआ था 30 मई उन्नीस सौ सतासी को। क्षेत्रफल के हिसाब से 28वें नंबर पे, जनसंख्या के हिसाब से 26वें नंबर पे है। साक्षरता दर है अट्ठासी दशमलव सात शून्य प्रतिशत, लिंगानुपात नौ सौ तिहत्तर, कैपिटल पणजी। मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, राज्यपाल सत्यपाल मलिक। लोकसभा सीट दो, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट चालीस, जिलों की संख्या दो है। प्रदीप नंदराजोग मुंबई हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। मुंबई हाईकोर्ट के न्यायिक क्षेत्र में ही गोवा आता है। राजकीय पशु गौर, राजकीय पक्षी बुलबुल, राजकीय वृक्ष मत्ती, देखनी ढालो, फुगदी मंडो तथा लैंप डांस यहाँ का लोक नृत्य है। भगवान महावीर नेशनल पार्क, इसे मोल्लेम नेशनल पार्क भी कहा जाता है। Bondla wild life sanctuary, Chorao wild life sanctuary, इसे doctor Salim Ali wild life sanctuary भी कहा जाता है। नेत्रावली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सभी गोवा में है। नेक्स्ट, अमेरिकी व्यापार और वित्तीय सेवा कंपनी मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने वर्ष 2020 के लिए भारत की विकास दर के अनुमान को 5.3% से घटाकर कितना कर दिया है? तो इसने 5.3% से घटाकर कर दिया है सीधा 2.5%। ऑप्शन डी सही उत्तर है। वहीं 2021 के लिए अनुमान लगा है कि भारत की विकास दर रहेगी 3.2%। ठीक है, हाल ही में क्रिसिल ने, मैंने बताया था पिछले वीडियो में, क्रिसिल ने 2020-21 के लिए अपने विकास दर के अनुमान को 5.2% से घटाकर 3.5% कर दिया है। वहीं मूडीज ने 5.3% से घटाकर 2.5% कर दिया है। ठीक है, कोरोना वायरस की वजह से और अधिक तेजी से भारत की अर्थव्यवस्था गिर रही है, इसके वजह से अनुमान घटाया गया है। मूडीज की बात करें तो 1909 में इसका गठन हुआ था। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। सीईओ हैं Raymond W McDaniel junior. Covid 19 lockdown के दौरान छात्रों को रचनात्मक परियोजनाओं में व्यस्त रखने के लिए किस आईआईटी संस्थान ने प्रोजेक्ट आइजैक लॉन्च किया है?
आईआईटी गांधीनगर ने, यानी भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गांधीनगर ने प्रोजेक्ट आइजैक लॉन्च किया है ताकि लॉकडाउन के दौरान छात्रों को रचनात्मक परियोजनाओं में व्यस्त रखा जा सके। ठीक है, तो आइजैक न्यूटन के नाम पर इस अभियान को लॉन्च किया है आईआईटी गांधीनगर ने। घरों में बैठे छात्रों के कौशल को बढ़ाने के उद्देश्य से इसे लॉन्च किया गया है। आपको बता दें कि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में लंदन में प्लेग रोग फैला था, तब आइजैक न्यूटन को कॉलेज से घर भेज दिया गया था और घर में ही रहने के लिए कहा गया था। उसी दौरान आइजैक न्यूटन ने प्रकाशिकी और गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत की खोज की थी, इसीलिए इस अभियान को उन्हीं के नाम पर रखा गया है, प्रोजेक्ट आइजैक। हाल ही में राज्यसभा सांसद और पूर्व केंद्रीय इस्पात मंत्री बेनी प्रसाद वर्मा का उन्यासी साल की आयु में निधन हो गया। वे किस राजनीतिक पार्टी के संस्थापक सदस्य थे? समाजवादी पार्टी के संस्थापक सदस्य थे बेनी प्रसाद वर्मा। हाल ही में इनका निधन हो गया है। 2011 से 2014 तक ये केंद्रीय इस्पात मंत्री भी थे, तो उस समय कांग्रेस पार्टी में थे। देखिए, शुरू शुरू में ये समाजवादी पार्टी में थे, बाद में ये कांग्रेस में शामिल हो गए, फिर दोबारा 2016 में ये समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए। ठीक है, और ये राज्यसभा सांसद भी थे समाजवादी पार्टी के तरफ से, तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। समाजवादी पार्टी जो है उन्नीस सौ बानवे में इसका गठन हुआ था। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव और सचिव हैं किरण मोय नंदा। उत्तर प्रदेश की यह पार्टी है समाजवादी पार्टी। केंद्र ने कोविड 19 राहत पैकेज में महिला स्वयं सहायता समूहों को दीनदयाल राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत कितने लाख रुपए तक जमानत मुक्त ऋण देने की घोषणा की है? तो 20 लाख रुपए तक जमानत मुक्त ऋण देने की घोषणा की गई है महिला स्वयं सहायता समूहों को। तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का टेस्ट लगा रहा हूं। फरवरी माह का ये पार्ट फाइव है। जितना भी स्कोर आएगा कमेंट करके जरूर बताना, और लास्ट में दो क्विज भी करूंगा, उसका भी आंसर आपको कमेंट करके बताना है। पहला क्वेश्चन, फरवरी में गांधीनगर में आयोजित जंगली जानवरों के संयुक्त राष्ट्र प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर तेरहवें सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? बताइए।
तो गांधीनगर में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इसका उद्घाटन किए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। Option C. नेक्स्ट, हाँ ये भी जानिए कि शुभंकर क्या था इस सम्मेलन का। इसका शुभंकर था गोडावन। ये एक पक्षी का नाम है, इसे हुकना पक्षी भी कहा जाता है या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। और ये जो सम्मेलन थे इसका थीम भी ध्यान में रखिएगा, migratory species connect the planet and we welcome them home. हाल ही में नौवां विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया गया, बताइए? तो विश्व पेंगोलिन दिवस मनाया गया 15 फरवरी को। ऑप्शन सी सही उत्तर है। पेंगोलिन एक जानवर का नाम है, उसी के संरक्षण के लिए यह दिवस मनाया जाता है। हाल ही में कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष की तैंतालीसवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक कहां आयोजित की गई थी, बताइए? इटली के कैपिटल रोम में इसका आयोजन किया गया था और इसका थीम था investing in sustainable food systems to end hunger by 2030। किस राज्य ने ओबीसी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग, विमुक्त जाति और घुमंतु जनजाति और विशेष पिछड़ा वर्ग विभाग का नाम बदलकर बहुजन कल्याण विभाग कर दिया है, बताइए? महाराष्ट्र ने। ऑप्शन ए सही उत्तर है। नेक्स्ट, पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स 2020 में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म यानी सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? गली बॉय को। ऑप्शन सी। गली बॉय की डायरेक्टर हैं जोया अख्तर। हाल ही में भारत सरकार ने लोथल में विश्व स्तरीय राष्ट्रीय समुद्री धरोहर कॉम्प्लेक्स की स्थापना हेतु किस देश के साथ समझौता किया है? किसके साथ? पुर्तगाल के साथ। Option C. हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तिरसठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? तो कहां पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तिरसठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? वाराणसी में। वाराणसी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है। निम्न में से किस राज्य ने कॉलेज के छात्रों को वित्तीय सहायता राशि प्रदान करने हेतु जगन्ना वसाठी देवेना योजना शुरू की है? किस राज्य ने जगन्ना वसाठी देवेना योजना शुरू की है? आंध्र प्रदेश ने। Option A. नेक्स्ट, दुबई में गल्फ फूड 2020 में इंडिया पेविलियन का उद्घाटन किसने किया, बताइए? तो गल्फ फूड 2020 में जिसका आयोजन दुबई में किया गया था, यहां पर इंडिया पेविलियन का उद्घाटन किए हरसिमरत कौर बादल। ये वर्तमान में केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हैं।
पुरुष एकल वर्ग में टेनिस टूर्नामेंट बेंगलुरु ओपन 2020 का खिताब किसने जीता? बताइए। जेम्स डकवर्थ ने पुरुष एकल वर्ग में बेंगलुरु ओपन 2020 का खिताब जीत लिया है। जेम्स डकवर्थ ऑस्ट्रेलिया के टेनिस खिलाड़ी हैं। तो जितना भी स्कोर आए नीचे कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया हुआ है पहले ही कि मैंने स्टेट महा PDF तैयार किया है, बहुत ही बेस्ट PDF है। अगर आप स्टेट के बारे में अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उस PDF को एक बार आप लोग जरूर पढ़ना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। मार्च 2020 तक अपडेटेड है। चलिए, पहला क्विज था, दिल्ली में संपन्न एशियन कुश्ती चैंपियनशिप 2020 में भारत ने कुल कितना पदक जीतकर तीसरा स्थान प्राप्त किया? लगभग सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। भारत ने 20 पदक जीता था। दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा launch death and inside story a book for all those who shall के लेखक कौन है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, जग्गू जग्गी वासुदेव। अब चलिए आज का पहला क्विज है, दिल्ली विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? दूसरा क्वेश्चन है, वाणिज्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन सा देश रहा?